नमस्कार, मैं Brijmohan Suri motivational speaker Sai Granth writer red book expert स्वागत कर रहा हूँ आपका आपके इस चैनल में। चैनल जिसका नाम है Brij mohan suri। यूट्यूब पर यदि आप टाइप करेंगे Brij mohan suri तो ये चैनल खुल जाता है। इस चैनल में आप बहुत कुछ देख सकते हैं। आज मैं आपके लिए एक नया विषय लेकर हाजिर हूँ, तो आइए शुरू करते हैं आज का नया विषय।
मंडे यानी सोमवार के दिन दूध और चावल का दान इच्छा अनुसार करें या फिर 800 ग्राम करें तो अधिक लाभ मिलेगा। ये प्रत्येक सोमवार करें तो आपको लाभ मिलता रहेगा। ये सोमवार का उपाय है, सोमवार को ही करना चाहिए और सूर्य डूबने से पहले पहले करना चाहिए। इसका आपको विशेष लाभ मिलता है। दूध और चावल या तो आठ आठ सौ ग्राम या फिर इच्छा अनुसार। मंगलवार के दिन पीले की मिठाई दान करें, बच्चों को बांटें या फिर कंजक पूजन करें, छोटी-छोटी कन्याओं को कुछ देकर उनके पांव छुएं तो आपका मंगल उच्च का हो जाता है और मंगल संबंधित सभी रोग दूर होते हैं। शरीर में यदि दर्द रहता हो तो ठीक रहता है और भी बहुत सारे नुकसान जो होते हैं वो दूर हो जाते हैं। बुधवार के दिन मूंगी साबुत दाल। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि मूंगी साबुत दाल क्या होती है। हरे रंग की मूंग की दाल जो होती है हरे रंग की होती है। कोई भी हरे रंग की दाल ले लें, 800 ग्राम लें या फिर इच्छा अनुसार लें और सूर्य डूबने से पहले पहले इसे भी दान करें और ये सिर्फ बुधवार के दिन ही करें तो आपको लाभ मिलेगा। कोई भी कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। गुरुवार, थर्सडे यानी वीरवार, इस दिन चने की दाल और थोड़ी सी हल्दी ले लें, इसे दान करें तो विशेष लाभ मिलता है। यदि कहीं पीले कपड़े में बांध कर करें तो और अधिक लाभ मिलता है। इसकी भी मात्रा 800 ग्राम या फिर इच्छा अनुसार होती है। 800 ग्राम या फिर इच्छा अनुसार जितना आपका दिल करे उतना ये भी दान करें, विशेष लाभकारी रहती है। फ्राइडे यानी शुक्रवार के दिन दही का दान बहुत शुभ माना जाता है। दही 800 ग्राम या फिर इच्छा अनुसार, ये 800 की मात्रा बहुत अच्छी रहती है, इसलिए 800 ग्राम कहा जाता है। यदि आप 800 ग्राम से अधिक 1 किलो भी दे दें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कम दे दें तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है।
तो अब ये आप दान करेंगे तो लाभ कमाएंगे और लाभ मिलेगा, क्योंकि फ्राइडे को दही का दान एक विशेष लाभ देता है। शनिवार सरसों का तेल, काला कपड़ा, लोहा, नारियल और लोहे का कील शनि मंदिर में चढ़ाएं तो आपको विशेष लाभ मिलता है। साथ में थोड़ा सा प्रसाद भी ले लें तो और लाभ मिलता है। ना ये कर सकें तो अकेला सरसों का तेल या काले माह की दाल दान कर दिया करें, तब भी आपको विशेष लाभ मिल जाता है। और ये भी आप शनिवार को सूर्य डूबने से पहले पहले करें। गुरुवार, सॉरी संडे, रविवार, गुड़ का दान 800 ग्राम, मात्रा जो है 800 ग्राम की गुड़ का दान करना है, या फिर गेहूं भी दान कर सकते हैं। वैसे गुड़ का करें तो बहुत अच्छा है, अपनी इच्छा अनुसार भी कर सकते हैं, 800 ग्राम भी कर सकते हैं। ये विशेष लाभ देता है। ये भी किसी को गरीब को देना है और सूर्य रहते रहते करना है। सूर्य डूबने के बाद कोई भी उपाय नहीं करना है, ध्यान रखें। कभी भी कोई भी, क्योंकि सूर्य की हाजिरी में ही ये सभी उपाय होते हैं, तभी लाभ देते हैं, वरना सिंपल धर्म बन जाते हैं। सभी दान पवित्रता के साथ करें, सभी दान सूर्य डूबने से पहले करें। सभी दान यदि किसी गरीब को दें तो ज़्यादा अच्छा है, गरीब ना मिले तो फिर किसी धर्म स्थान में दे सकते हैं। धर्म स्थान ना हो तो जल प्रवाह कर सकते हैं, जल प्रवाह ना कर सकें तो कीड़े मकोड़ों को डाल सकते हैं। परंतु लगन और शुद्धता और दृढ़ता, विश्वास के साथ यदि ये उपाय किए जाएं तो आपको बहुत अधिक लाभ मिल सकता है। यदि किसी दूसरे के लिए ये उपाय करने हैं तो जल को हाथ में लेकर संकल्प ले लें कि मैं ये उपाय फलां फलां व्यक्ति के लिए कर रहा हूँ या कर रही हूँ, और पानी ज़मीन पर छोड़ दें, तब उसका लाभ दूसरे व्यक्ति को मिल जाता है।
इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। मैं Brij mohan suri आपसे इजाज़त चाहता हूँ। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने से ये वीडियो आपको आगे भी मिलते रहेंगे। जब आप सब्सक्राइब कर देते हैं हमारा चैनल और साथ में एक बेल का बटन आता है उसको भी दबा देते हैं, एक बार ही करना होता है, तो हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहती है। यदि आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पर कर सकते हैं, परंतु जवाब आपको 5 या 6 दिन के बाद ही मिलेगा। यदि आप जन्म पत्री दिखाना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं। इसके लिए हम फीस लेते हैं जो हम गरीबों के कार्यों में इस्तेमाल करते हैं। ध्यान रखिएगा कि जब आप जन्म पत्री भेजते हैं तो हम देखते हैं, यदि उसमें कोई योग है तो समय लग जाता है, यदि योग नहीं है तो फिर इमीडिएटली उसका हम आपको बता देते हैं, परंतु यदि योग है तो अच्छे ढंग से देखकर ही बताते हैं।
परंतु जन्म पत्री देखने में चार या पाँच दिन लग जाते हैं और उसके बाद फिर आपको बताया जाता है यदि उसमें योग है तो समय लगेगा, या आपको नोटिफिकेशन भेज दी जाती है कि समय लगेगा। आप जानते हैं कि हमारी जन्म पत्री में बहुत सारे ग्रह होते हैं। आप ये भी जानते हैं कि हमारी जन्म पत्री में बहुत सारे योग होते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग विदेश में जाकर भी सेट नहीं हो पाते हैं, बहुत सारे लोगों को बच्चा नहीं होता है, बहुत सारे लोगों का काम नहीं चलता है, बहुत सारे लोगों को कर्जा रहता है, रोगी रहते हैं। क्यों रहते हैं? इन सब का समाधान हमारी जन्म पत्री में होता है। जब हम जन्म पत्री देखकर उपाय ढूंढते हैं और आप लोग उन उपायों को करते हैं तो पूरी तरह से सब कुछ ठीक होने लगता है, किसी तरह का कोई दुख नहीं रहता है। तो अब मैं इजाज़त चाहूँगा और आशा करता हूँ कि आप ये वीडियो अधिक से अधिक शेयर करेंगे, क्योंकि जितने लोग इसको देखेंगे उसका लाभ आपको भी मिलेगा। तो आप मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए।